Hello guys, this is me aainali और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इंप्रूवमेंट और Relationship एडवाइस के बारे में। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है will my ex think about me during no contact, will they think about me during no contact, क्या वो मेरे बारे में सोचेंगे no contact के दौरान? ये मुझे इतना कॉमन क्वेश्चन बार बार सुनने को मिलता है क्योंकि हर किसी के अंदर क्यूरियोसिटी है, हर किसी के अंदर चाहत है कि उनकी एक्स या उनका एक्स बॉयफ्रेंड उनके पास वापस आए और उन्हें चेस करे या उनके बारे में सोचता है या नहीं सोचता। ये सारे उनके दिमाग में सवाल आते हैं। तो इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपकी हेल्प कर सके। और अगर आपको थेरेपी सेशन बुक करना हो you can contact me on INSTAGRAM, link जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। So will my ex think about me, क्या वो मेरे बारे में सोचेगी या सोचेगा ड्यूरिंग no contact? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि आप किसी के थॉट्स को कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है, आ, और ना ही आप किसी के थॉट्स को जान सकते हैं अनलेस कि वो आपको आगे बताए नहीं, ठीक है। और यही अच्छी बात है, ये बत, ये जानना क्यों ज़रूरी है, ठीक है। मैं इसलिए आपको ये बता रहा हूँ क्योंकि they can not, you can not control their thoughts, ठीक है। क्योंकि आप उनके कंट्रोल थॉट्स नहीं कर सकते तो आपको इससे ये आंसर मिलता है कि आपको उस चीज़ पे फोकस करना चाहिए जिस चीज़ पे आप कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। आप उनके थॉट्स पे कंट्रोल नहीं कर सकते, आप नहीं कंट्रोल कर सकते कि वो आपके बारे में सोचें या नहीं सोचें। हाँ, आप अपनी अट्रैक्शन लेवल को बढ़ा सकते हैं कुछ स्टेप्स लेके, उनसे दूर रह के, अपने आप को बेहतर बना के, जो कि मैं अक्सर वीडियोस में बना बताता रहता हूँ। लेकिन ये सवाल लाना जहन में कि वो मेरे बारे में सोचेगा या नहीं सोचेगा, ये आपका बिजनेस नहीं है, ठीक है। That's none of your business. क्योंकि जितना आप उनके करीब जाएंगे, ठीक है, या जितना आप उनको चेस करवाने की कोशिश करेंगे या कुछ अट्रैक्ट करवाने की कोशिश करेंगे उल्टी सीधी हरकतें करके, मैसेज करके या आ, कुछ शोबाजी करके, उतना आप उनको दूर कर देंगे, ठीक है, उतनी आपकी अट्रैक्शन किल हो जाएगी। सो, अगर आप चाहते हैं कि वो आपके बारे में सोचें तो आपको गायब होना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप टू मच अवेलेबिलिटी होगी, सामने रहेंगे तो आपके बारे में नहीं सोचेंगे। मैं अपनी फैमिली के बारे में इतना थोड़ी सोचता हूँ क्योंकि सुबह शाम मैं उनके चेहरे देखता हूँ। मैं अपने करीबी दोस्तों के बारे में भी इतना नहीं सोचता क्योंकि मुझे पता है मैं एक मैसेज करूंगा वो मुझे अवेलेबल है, ठीक है। मैं ज़्यादा उन लोगों के बारे में सोचता हूँ जो अवेलेबल नहीं है, ठीक है, या मुझसे जो ऊपर के स्टेटस के हैं। तो आपको भी यही करना है, आ, आपको भी अपने आप को बेहतर बनाना है और दूर रहना है। एक चीज़ तो इस चीज़ को समझें। दूसरी इस चीज़ को समझें, जब आप ये जान लेंगे कि जो थॉट्स हैं उनके वो मेरे कंट्रोल में नहीं है, तो सिर्फ आप उन चीज़ों पे फोकस करेंगे जिन पे आपका कंट्रोल है। स्टोइक फिलॉसफी भी हमें यही समझाना चाहती है कि we will only Think about the things that we have control on, ठीक है। हम उन चीज़ों के बारे में नहीं सोचेंगे जिसमें हम, ह-, हमारा कंट्रोल नहीं है, ठीक है। मैं अपने मुल्क की इकॉनमी के बारे में अगर फ़िक्रमंद रहूँगा, ठीक है, या सियासत के बारे में, ये मेरी आउट ऑफ कंट्रोल है ये चीज़ें, ठीक है। हमारी ज़िंदगी में शायद हमारी लाइफ में 20% कंट्रोल होता है हमारी लाइफ में डिसीजंस का, यू नो। आप अपना रिलीजन नहीं चूज़ कर, करते, आप अपनी कास्ट नहीं चूज़ करते, आप अपनी बॉडी नहीं चूज़ करते, ठीक है, आप अपना स्किन कलर नहीं चूज़ करते, आप अपने स्कूल फ्रेंड्स नहीं चूज़ करते कि कौन क्लासमेट होगा कौन नहीं होगा, ठीक है, वो जो आपको मिलेगा। आप अपने टीचर नहीं चूज़ कर सकते, जो आपको मिलेगा वो मिलेगा स्कूल में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे आउट ऑफ कंट्रोल है। 10% या 20% चीज़ें जो हैं वो हमारे कंट्रोल में है, तो हम, हमें उन्हीं चीज़ों की फ़िक्र करनी चाहिए कि मैं कितनी मेहनत कर सकता हूँ, मैं कैसे खुद को बेहतर बना सकता हूँ, अ, क्या चीज़ें मैं इम्प्रूव कर सकता हूँ, ठीक है। आप उन चीज़ों पे गौर करें। आप दूसरों को चेंज नहीं कर सकते, दूसरों के बिहेवियर को चेंज नहीं कर सकते, तो उनके बारे में सोचना ही फजूल है। ज़्यादातर लोगों का मसला ये है कि वो उस चीज़ के बारे में फ़िक्रमंद है जिसके बारे में उनका कंट्रोल ही नहीं है, ठीक है। आप एक्स को वापस लाना चाहते हैं, आपका कंट्रोल नहीं है, वो ह्यूमन है, क्या पता उसको कोई और मिल जाए, क्या पता वो दूसरी सिटी मूव हो जाए, क्या, क्या पता वो कहीं और चले जाएँ, कुछ भी हो सकता है। सो इसलिए आपको अपने थॉट्स पे कंट्रोल करना है। स्टोइक फिलॉसफी भी यही, अ, बताती है। और एक अच्छी बुक है जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा, वो है subtle art of not giving a fuck by Mark Manson. अ, थोड़ा नाम इसका, अ, यू नो, थोड़ा फनी सा है, बट, अ, इस, इसकी जो कोर फिलॉसफी है इस बुक की वो ये है कि we give too much fuck about things that we don't have control on, ठीक है। हमें सिर्फ उन्हीं चीज़ों के बारे में, अ, यू नो, फिक्र करनी चाहिए जो हमारे कंट्रोल में है। उसमें ए-, एक टर्म भी उसने यूज़ किया है कि सेव योर फक्स, <laughs> यानी कि, अम, सुनने में ये शायद वर्ड थोड़ा यू नो 18 प्लस लगता है, लेकिन बताना वो ये चाहता है कि अपनी एनर्जी को सेव करें, हर चीज़ के ऊपर टेंशन मत लें, आप हर चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे उसमें एक मूवी में लाइन थी, अ, फाइट क्लब मूवी मैंने देखी थी, उसमें एक लाइन वो कहता है ब्रैड पिट के, you can not control everything so just let it go. आप हर चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकते, आप सिर्फ उन चीज़ों पे कंट्रोल करें जो आपके कंट्रोल में है, वरना आप पागल ही रहेंगे, आप इसी तरह के सवाल करेंगे। और जब आप ये चीज़ जान लेंगे डीपली कि मुझे सिर्फ उन चीज़ों पे गौर करनी है जो मेरे कंट्रोल में है, तो फिर आपकी स्ट्रेस कम हो जाएगी, ठीक है। वरना आप बहुत स्ट्रेस में रहेंगे, एंग्जाइटी होगी, एंग्जाइटी से वो डिप्रेशन में चेंज होगी और आप, अ, खुद पे, अ, कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। ज़्यादातर लोगों को इस बात का पता ही नहीं है, अपने थॉट्स को ही नहीं समझ सकते, इसलिए वो परेशान है। So that's it for today. Thanks for watching guys, you have a good day.